आज हम लोग रिव्यू करेंगे एक SEO tool का जो कि अभी लाइफ टाइम डील के ऊपर अवेलेबल है on AppSumo. It is an all in one SEO tool जो बहुत सारी चीज़ें करता है। तो आज हम लोग देखेंगे कि क्या ये वर्थ it है, is it worth it to buy this tool on a lifetime deal और नॉट। मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है, मैं पिछले 2 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, सब कुछ जानेंगे आज के इस वीडियो में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ, SEO के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग एक SEO के टूल के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है screpy. ये अभी लाइफ टाइम डील के अवेलेबल ऊपर है and it is on AppSumo। नीचे आपको लिंक इसका डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। एंड ये एनालिसिस के लिए है SEO के, आपको इसमें काफ़ी सारे टूल्स मिल जाते हैं। पेज स्पीड स्कोर देख सकते हो, कीवर्ड को ट्रैक कर सकते हो, साइट ऑडिट कर सकते हो, अप टाइम देख सकते हो। तो it's an all in one SEO tool. इसकी जो खास बात है वो है इसका प्राइसिंग। $49 में ये आपको लाइफ टाइम के लिए मिल रहा है। Up time monitoring life time के लिए है। यहाँ पे आपको रैंक चेकिंग के लिए कीवर्ड्स जो मिलते हैं वो 4000 कीवर्ड्स है, जो कि बहुत ज़्यादा है for this price point. 10 projects आप लोग डाल सकते हो and this is also compatible with team. हाँ, एक टीम और 10 team members you can have. तो ये काफ़ी power packed lifetime deal है। मैं इसको पिछले 2 महीने से यूज़ भी कर रहा हूँ। एंड अगर आपको और लाइफ टाइम डील्स के बारे में जानना है तो इस पेज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पर मैंने सारी लेटेस्ट appsumo की डील्स के बारे में मैं अपडेट करता रहता हूँ। हर महीने वाला पेज अपडेट होता है। तो if you want to know more कि अभी कौन सी appsumo की डील्स अच्छी चल रही है तो you can go to this page. Now coming on to our tool, ये रहा इसका UI। कुछ इस तरीके से आपको इसका यहाँ पर UI देखने को मिलेगा। एंड मैंने अपना प्रोजेक्ट यहाँ पर ऐड कर दिया है। एंड then एक डेमो प्रोजेक्ट भी है पेट्स वर्ल्ड करके, तो हम लोग पहले इस पे जाते हैं। This is pets world. पहला यहाँ पर ओवरव्यू। ओवरव्यू पे जितने सारे ऑप्शन हैं उन सबका एक ओवरव्यू दे देता है। साइट ऑडिट करके बता देता है कि कितने कीवर्ड्स के लिए आपकी रैंकिंग बढ़ रही है, कितने कीवर्ड्स के लिए रैंकिंग आपकी कम हो रही है, इमेजेस कितनी है, PNG कितना है, इमेजेस का एक ओवरव्यू, ब्रोकन लिंक्स, और ये मतलब आपको पूरा इसका एक ओवरव्यू दे देता है। इन सब के ये जितने भी टूल्स है इसका एक ओवरव्यू यहाँ पर आपको मिल जाता है। अब पहले हम लोग देखते हैं इश्यूज़ के ऊपर जाते हैं। Let's go to issues. Issues में हमें बताया जाता है कि इंटरनल पेजेस में कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं है, लिंक्स में कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं है, कितना आउटगोइंग है, कितने क्या कुछ ब्रोकन पेजेस है। जैसे ब्रोकन पेजेस है तो ये नहीं होने चाहिए हमारी वेबसाइट में, जो भी ब्रोकन पेजेस है उसको रेक्टिफाई करो। एंड बेसिकली ये ऑडिट करके बताता है। कंटेंट ऑडिट के बारे में मैं आगे बताऊंगा। इमेजेस, तो ये एक ऐसी ओवरव्यू है। अगेन क्रॉलर पे चलते हैं। पहले क्रॉलर पे यहाँ पर आपको ब्रोकन पेजेस मिल जाएंगे एंड then slow pages मिल जाएंगे कि कितने पेजेस स्लो हैं। तो इन सब पे यहाँ पे काम किया जा सकता है कि ये पेजेस स्लो क्यों हैं। तो technical seo के लिए क्रॉलर काफ़ी काम में आने वाला है। Then आता है कंटेंट। कंटेंट I like, पहले यहाँ पे कंटेंट पे कीवर्ड्स। कीवर्ड्स में आपको मिल जाता है कि आपके ब्लॉग में सबसे ज़्यादा कीवर्ड कौन सा है। यहाँ पे 1 वर्ड कीवर्ड्स है, 2 वर्ड कीवर्ड्स और 3 वर्ड कीवर्ड्स। तो ये जैसे ये है KG add to cart, ये 50 बार यहाँ पर इसका यूज़ किया गया है। डॉग्स एंड कैट का 41 टाइम्स यूज़ किया गया है मेरे पूरे ब्लॉग के अंदर। इसके बाद कंटेंट में मिसिंग डिस्क्रिप्शंस, ये कुछ आर्टिकल्स है जहाँ पर डिस्क्रिप्शंस नहीं है, मेटा डिस्क्रिप्शंस नहीं है, तो मैं उसमें यहाँ पे मेटा डिस्क्रिप्शन डाल सकता हूँ।
And low content ratio is another thing that I like कि there are 494 articles on my website जिसका कंटेंट कम है। तो अगर इसमें से कुछ रेलिवेंट आर्टिकल्स मुझे मिलते हैं तो मैं यहाँ पर उसका कंटेंट थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकता हूँ। कंटेंट रेशियो इससे डिसाइड करता है कि इमेजेस कितनी है एंड then content कितना है। तो अगर इमेजेस ज़्यादा है कंटेंट कम है तो मैं कोशिश करूँगा कि वो एक अच्छे रेशियो में आ जाए। तो ये कंटेंट टूल में मुझे अच्छा लगता है। Then इसके बाद आता है हमारे पास सर्प। सर्प में यहाँ पर रैंक ट्रैकर आ जाता है। रैंक ट्रैकर मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि आपके कीवर्ड्स की रैंक बढ़ रही है, कम हो रही है। Just need to go to add keyword and then यहाँ पर उसको आप ऐड कर सकते हो। डेस्कटॉप के लिए ट्रैक करना है, मोबाइल के लिए ट्रैक करना है, लोकेशन कौन सी लोकेशन से ट्रैक करना है, that's it. And यहाँ पर आपको बता देगा कि टॉप 10 में कितने, 50 में कितने, 100 में कितने, कितने के राइज हो रहे हैं, कितने के कीवर्ड्स यहाँ पर कम हो रहे हैं, मतलब रैंकिंग्स आपकी कम हो रही है। हफ्ते में एक बार यहाँ पर इसका एनालिसिस होता है और इसको आप लोग डेली नहीं कर सकते हो, डेली रैंक नहीं ट्रैक करेगा, हफ्ते में सिर्फ एक बार करेगा। या फिर आप लोग इसको ऐसे सिलेक्ट करके एनालाइज ऑल पे क्लिक करके इसको मैनुअली एनालाइज कर सकते हो अगर आपको हफ्ते से पहले यहाँ पे करना है तो। और इसकी फ्रीक्वेंसी हम लोग जाते हैं सेटिंग्स पे, सेटिंग्स पे हम लोग जाएंगे सर्च पे एंड then search पे you can click on this enable auto SERP tracking and then every week कर सकते हो। एवरी 3 डेज और एवरी डे का ऑप्शन सिर्फ एडवांस प्लान में है। लाइफ टाइम डील के ऊपर अगर आप लोग जा रहे हो तो एवरी वीक ही यहाँ पर आपको मिलेगा। रैंक ट्रैकिंग में एक और अभी सॉफ्टवेयर है सर्पल करके, ये भी अभी appsumo के ऊपर है। इसका रिव्यू रिसेंटली मैंने किया था। रैंक ट्रैकिंग, अगर आपको सिर्फ रैंक ट्रैकिंग करनी है तो मेरे हिसाब से ये एक अच्छी डील रहेगी। You can look at that. इसका रिव्यू मिल जाएगा, इसका वीडियो भी आपको आई बटन पर मिल जाएगा, check that out as well. Then यहाँ पर पेज स्पीड स्कोर का भी ऑप्शन मिल जाता है। जनरल है, कोर वेब वाइटल्स है। जनरल पे यहाँ पर हम लोग लिंक डाल सकते हैं। मॉनिटरिंग इसकी ऑन कर देंगे, period will be weekly and then analyse. तो ये ऑटोमेटिकली हमें देख के बता देगा कि इसकी performance, accessibility, best practices, SEO वगैरह कितना है। ये मतलब पेज स्पीड स्कोर जो होता है बेसिकली उसका ट्रैक रखता है एंड then automatically ये हर हफ्ते एक बार जाके देख लेगा कि पेज स्पीड स्कोर मेरा कैसा है। And then core web vitals में अगेन यहाँ पर इसका FCP, LCP, MPF, CLS वगैरह वो उसके स्कोर बता देगा। एनालिसिस में अभी थोड़ा टाइम लग रहा है तो let's go to links. I will go to links, all links. Links में जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है that is broken links. Broken links में आपको दिख जाएगा कि ये सारे पेजेस हैं जिस पे रीडायरेक्ट कर रही है मेरी वेबसाइट से, लेकिन वो पेजेस अवेलेबल नहीं है, तो इन पेजेस को आपको रेक्टिफाई करना है। Then images में आपको मिल जाएगा ऑल इमेजेस मिसिंग ऑल्ट, तो मिसिंग ऑल्ट वाली जितनी इमेजेस हैं उन सब में आपको एक ऑल्ट टैग डाल देना है ताकि वो SEO friendly बन जाए, तो that is important. And then up time का यहाँ पे फीचर है, you can set the up time कि हर 5 मिनट में आपकी वेबसाइट का अप टाइम देखा जाएगा और अगर कुछ भी यहाँ पे प्रॉब्लम होएगी तो आपको मेल कर दिया जाएगा। तो सेटिंग्स में you can go to up time, up time आपको इसका इनेबल करना पड़ेगा and enable up time notification also, ताकि if your website goes down तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। सो ओवरऑल कुछ इस तरीके का ये टूल है। जो मुझे इसमें अच्छा लगा है वो है कंटेंट में low content ratio, that one is good. SERP पे आपको रैंक ट्रैकिंग का फीचर मिल जाता है। गूगल पेज स्पीड मुझे ज़्यादा यूज़ करने का फ़ायदा लगता नहीं है, एक बार देख लिया आपने फिर महीने में एक बार आप जाके देख सकते हो कि वापस से ठीक है if everything is working और नॉट. तो this is not something that I would like to track, means ये एक्स्ट्रा प्रेशर भी ऐड कर देगा मेरे पेज के ऊपर, तो मुझे पर्सनली पसंद इतना नहीं है, मतलब मैं इसका यूज़ नहीं करता हूँ ज़्यादा।
Then links, images, up time, तो जो इसमें बहुत सारे फीचर्स है वो आपको फ्री टूल में भी मिल जाएंगे, जैसे कि साइट ऑडिट वगैरह है वो आपको Ahrefs के फ्री टूल में भी मिल जाएगा। जो मेन फीचर है इसका वो कीवर्ड ट्रैकिंग का है and then up time monitoring का है और पेज स्पीड स्कोर मॉनिटरिंग का है। अगर ये तीनों आपको चाहिए एक ही टूल के अंदर तो this can be a good tool for the price. इसमें काफ़ी अच्छी लिमिटेशंस है, लेकिन अगर आपको सिर्फ कीवर्ड ट्रैकिंग के लिए चाहिए तो I think Serpple is a better option right now. और मैं भी यहाँ पर अभी इसको रिफंड कराने वाला हूँ क्योंकि ये वाला टूल मुझे इतना अच्छा नहीं लगा है, मुझे इतना इसकी वैल्यू नहीं लग रही है मुझे कंपेयर टू, मतलब कीवर्ड ट्रैकिंग को अगर मैं हटा दूँ तो ज़्यादा वैल्यू नहीं लग रही है। लेकिन अगर आपको कम प्राइस में एक ऐसा टूल चाहिए जिसमें ज़्यादा लिमिट्स मिले आपको, तो I think this tool is a good option for you. और अगर अभी तक आपके पास कोई और SEO tool नहीं है तो you can start with this tool. So that's it for this one. If you have any questions leave in the comment section below. इसके डिटेल रिव्यूज़ और सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। And I will see you guys in the next one. Goodbye.